सोनाली एटुजेट मॉवाई शॉप एंड रिपेरिंग सेंटर सभी कंपनी के शिंबा मॉवाईल मॉवाईल एक्सेसरीज मॉवाईल रिपेरिंग हाथो हाथ दो घंटे में फॉल्डर बाग ग्लास चैंज कराएं आज की प्रमुक खबरों पर आगे बनने से पहले एक नजर डालते हैं आज की सभी हेड्लाइन्स पर समारो पूर्वक मनाया जाएगा गरतन दिवस समारो में पंचात इवं ग्रामिन विकास मंत्री महन सी शिशोदिया करेंगे द्वाजा रोहन निकाली जाएंगी जाकियां गरतन दिवस 26 जनवरी 2021 को प्रहता नो वजे से इस्तानिय लाल परेड ग्राउंड केंट गुना में पंचात इवं ग्रामिन विकास मंत्री मद्रदेश शाशन महन सी शिशोदिया के मुक्य आतित में गरतन दिवस समारो आयोजित किया जाएगा मेहुल ने विश्व इस्तर पर गुना का नाम किया रोशन गुनाशहर के हौन हार बालक मेहुल कृष्णानी ने विश्व इंडॉर रोईंग चैंपियंसिप के रिए A.C.I. कौलिफाइब में प्रत्थम स्थान प्राप्त कर गुनावनगर का विश्व इस्तर पर नाम रो मधुकृष्णानी के भतीजे हैं मैहुल ने आवाशी माध्यम के द्वारा होंग कोंग से आयोजित इस प्रित्योगता में हिस्सा लिया जिसमें 2000 मीटर वा 500 मीटर में ACI देशों के प्रितिभाग्यों को पचारती हुए प्रत्थम इस्तान प्राप्त किया 11 राश्टी मतदाता दिवस हुआ आयोजित कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी कुमार प्रशोत्तम ने कहा कि हमारे देश में लोकतंत्र की जड़ें बहुत गहरी हैं हर मतदाता निर्वात रूप से मतदान करे यही लोकतंत्री की खुबी है यहां सत्ता परिवर्तन इतना सहस है कि विश्वी की और विश्व में और कहीं नहीं है यह हमारे लोकतंत्र की विशेषता है कलेक्टर कुमार प्रशोत्तम ग्यारवे राश्टी मतदाता दिवस के अफसर पर सास की महाविद्याले में आयोजित कायरक्रम को संबोधित कर रहे थे जिले में लोकसेवा गारंटी अंतरगत नागरिकों को लगभग 12 लाग सेवा की गई प्रतान लोकसेवा के सपल 10 वर्ष पूर्ण होने पर मतप्रदेश लोकसेवा इबन शुशाशन के छेत्र में बढ़ते कदम कायरक्रम हुआ आयोजित कलेक्टरेट सन्युक भवन में कलेक्टर फहराएंगे राश्टी धौईज गरतन दिबस 26 जनवरी के अफसर पर राश्टी धौईज प्रता आठ वजे तून हर्चुलास इबम गरिमाय रूप से सन्युक आर्याले कलेक्टरेट गुना में कलेक्टर गुमार प्रुशुत्तम दोरा फैराय जाएगा गरतन दिबस के अफसर पर 26 जनवरी 2021 को प्रहता साड़े साथ बजे उपस्तित रहने के लिए निर्देशित किया है जिला कलेक्टर की निर्देश अनुसार शास की भपनों पर लगाई गई रंगीन लाइट गरतन दिबस को लेकर किया गया था निर्देशित आतरात की नियस से घूम रहे ब्यक्ति को धर्णावदा थाना पुलिस ने दबोचा आरूपी से 315 बोर कट्टा इबंदो जिन्दा राउंड बरामत किये पकड़ में आये आरूपी पर थाना कुमराज के 3 अपरादों में घोशित था 11,000 रुपे का इनाम आरूपी के बरोद जारी एक इस्थाई वारंट में धर्नावदा थाना पुलिस को भी थी जिसकी लंबे समय से तलास गुनापुलिस की अविश शराब की वरोद लगतार कारवाही पुलिस से मिली जानकारी अनुसार जिले के जामनेर थाना प्रवारी उपने रिक्चक कृपाल सींग परिहार को अपने थाना चेतर के ग्राम गोचा अमल्या में एक व्यक्ती दोरा उसके खेत किनारे इस्थित नाले में अवही दुरूपशे शराब बनाया जाने की सूचना मिलने पर उनके दोरा अपने फोर्स के साथ ततकाल उक्त इस्थान पर दविश दी गई तो पुलिस को मौके पर कोई व्यक्ती तो नहीं मिला लेकिन एक सिमेंट की टंकी एबम एक ड्रम में करीबन 1000 लीटर महुआ लहान मिला जिससे पुलिस द्वारा नश्ट किया गया पंचात एबम ग्रामिण विकास मंत्री भहन सी शिशोदिया द्वारा 87,000,000,000 के कारियों का भूमी पूजन एबम लोकारपन बहमोरी विदांसावा चेत्र के भिविन ग्रामों का किया भ्रमन प्रदीश के पंचात एबं ग्रामिन विकास मंत्री भहन सी शुषोदिया ने कहा कि जिले के बमोरी में ऐसी उद्धूग लगाये जाने के प्रयास किये जा रहे हैं जिससी छेत्र के क्रिशकों के आय में ब्रद्धी हो आने वाले 25 सालों में छेत्र के विकास में कोई कसर वा बार दोरा आयो जित्सेमत भागवत कथा में आज पंचम दिवस की पवित्र पावन बेला में ब्रंदा बंधाम से पधारे परम पूजिये इंद्रेश उपाद्ध्य जी ने आज श्रष्टी प्रशंग की महिमा का अधभूत बर्णन किया कोरोना मरीज से पुलिस और जेलर हुए परिशान एहरान कैंट दाना चेत्र का मामला जहर खुरानी मामले में आरोपी को कैंट पुलिस ने नियाले में पेस किया बहां से आरोपी को जेल भेज दिया गया आरोपी निकला कॉरोना पॉजिटिव, जेलर ने जेल में लेने से किया इनकार, कैदी को पहले अस्पताल में ले जाकर भरती करने को कहा, कैंट पुलिस कई घंटों तक असम्मंजश में रही, कई घंटों तक आरोपी बैठा रहा जेल के बाहर 32 सरक्षा महा के अंतरगत, आज यतायात पुलिस द्वारा इस्तानी बसिस्टेंट पर बाहन चालकों के नेतर परिक्षण हेतु, एक निशूलक नेतर शुवीर का आयोजन कराये गया इस सिवीर में 75 बाहन चालकों के नेतर परिक्षण, जिना चिकिश साले गुना के नेतर विशिशक डॉक्टरों की टीम दवरा किया गया साथी निशूलक परामश एबम दवाईया उपलक्त कराये गये, एबम कई वहन चालकों को चिकिश साले में आकर और बारिकी से जाच कराने के सुजाब भी दिये गये नेतर शुवीर इस्तानी ये जज्जी वस इस्टेंड पर आयोजित किया गया ये सिवीर में यातयात थाना प्रभारी निरिक्चक, आर पी वर्मा, शुवेदार, अविनास, उम्रैया, शुवेदार, यश्वन्त, रगवेशी, उपनिरिक्चक, नरेंद्र गोयल एबम अनि यातयात श्टाप के साथ आटो यूनियन, बस यूनियन आधी के सदस्शिगण मौजूद रही जिलो में कडाकी की शर्दी और कोहरे का असर आज भी जारी रहा, सुवेदस वेजे तक घना कोहरा चाया रहा, तापमान में काफी ग्रावर्ड देखी गई अकिलभारती विद्धारती परिशत द्वारा आज टाचोड़ा इकाई के द्वारा तिरंगा यात्रा निकाली गई, जो शहर के विबन मार्गों से होती हुई किर्सी उपजमंडी पहुची, जहांपर यात्रा का भववेश्वागत किया गया एबम भाचपा की पूर विधायक मंतमीना ने मंच पर पहुचकर अकिलभारती विद्धारती परिशत के सतश्यों को शुब कामनाय दी, एबम आगामी भविश्य के संगटन को मजबूत करने के लिए महत्पूर योगदान युवाओं का होना चाहिए और युवा ही हमारे के युवाओं से कही एबम नर्सिंग चात्र संग्टन समीतिय के नेतरत में रेली निकाल कर कलेक्टरेट पहुचकर SDM अंकीता जैन को मुखमंत्री के नाम सौपा गया ज्यापन उन्होंने बताया कि कोरोना महमारी के कारण 2019-20 का सेक्चिनिक सत्र ना तो कॉलेश खुल पाए और ना ही नियमित कक्चा हैं नियमित कक्चा नहीं लगने से हमारा कोश भी पूरा नहीं हो पाया साथी पहले ही प्रिथम बदित्य वर्ष के चात्रों का एक साल चड़ चुका है और अब पूरा साल निकलने के बाद भी अगर परिक्षान ली जाती है तो चात्र मांसिक तनाप का शिकार तो होंगे ही साथ में एक वर्ष का कोर्स दो वर्ष में पूर होगा जो की इसी तरीके से सही नहीं है सत्र दो हजार निस बिस के ऐसी एश्टी वर्ष के चात्रों को आवास योजना की राशी का भुकतान अविलम करने की मांग पर मंत्री महनसिन शिशोदिया को स्वंपा गया ग्यापन सत्र दो हजार उन्नीस के सभी अनुशूचित जाती जन जाती के सभी पात्र छात्रों के खातों में आवाश योजना की राशी का अभिलम भुकतान करने की मांग पर आज चात्र संगेटन ओल इंडिया डियसो ने पंचात एबम ग्रामिन विकास मंत्री महनसी शुशोदिया को उनके विस्तानी निवास पर जाकर उन्हें ग्यापन सौपा आज सिविल डिस्पेंसरी केंट गुना में कॉरोना वैक्सिन का पहला ठीका डॉक्टर रामबीर सिंग रगवनशी रिटायर्ट मुक्ष गिस्सा एबम स्वासतिकारी द्वारा लगवाया गया उन्होंने बताया कि ये ठीका कॉरोना से बचाव का एक मात्र हत्यार है ये पूर्टहा सुरक्चित है सभी से अपिल की है कि किसी के दूस पर चार में ना आए एबम आपके बारे में 11 राष्टी मतदाता दिवस हुआ आयोजित कलेक्टर एबम जिला निर्वाचन अधिकारी कुमार पुर्शोत्तम ने कहा कि हमारे देश में लोकतंत्र की जड़ें बहुत गहरी हैं हर मतदाता निर्वात रूप से मतदान करे यही लोकतंत्री की खुबी है यहां सत्ता परिवर्तन इतना सहस है कि विश्व की और विश्व में और कहीं नहीं है ये हमारे लोक तंत्र की विशेष्टा है कलेक्टर कुमार पुशोत्तम ग्यारवे राश्टी मद्दाता दिवस के अफसर पर असास की महा विद्याले में आयोज़त कारक्रम को संबुदित कर रहे थे अबी भी 130 कोड़ों के देश में सत्ता परवरतन होता है कि इसका उदारण अन्य देश में नहीं बिलता अभी आपने एक अन्य बहुत ही प्रोकेसिव लोकतंत्र अमेरिका के बारे में पढ़ा होगा कि जहां नहीं राश्पती चुने गए और कि इस तरह की घंटा होई इस तरह की गल्पना तमाम इसमताओं के बारत में नहीं की जा है और हमें यह सुलिश्चित के आया है कि हर आदमी अपने मतादिकार का दिर्वाद रूप से प्रयोग कर सके यह कि इस लोकतंत्र की खुब्सूर्ती है आप आज इस अवसर पर नहीं मद्वाता सामिल हो रहे हैं सिर्फ ब्यवस्था को पोशने से या ब्यवस्था को खरा आदे जाने को विए इक टिकाल करम मारूप कर लेते हैं जाहता है कि नहीं है और जो यह नए वावर है कि विजिटन्व कर देकर कि या उसके पास सुचनाओं की तरफ एक्से बाएं आप चीजों को आपको समझने का तूल हमारी परीज से जादा है हमारे टाइब पर पड़ाई के लिए हम किताबों के आश्रीट रहते थे लगवेरी अगर कोई अच्छी मिलने ये उसके अच्छी किताम मिलने तो जो किताब जिसके पास अच्छी सिवस्तित वो अपने पास उपाव रखता रहे दूसरे न पड़ता है आज की तारीफ में इंटर्वनेट पर स उसके फायदे नुकसान अलग-अलग है लेकिन कहने का आश्रीए है कि एक ऐसा यूँ अवर भी जिसके पास अपार सुचना है अपार संसाधर ने सुचना है इसलिए दाई तो भी गुलतर है और इस मताता भी असके आउतर आउ सकते ये दाई तो आपको इस गुलतर दाई असवर्ष पूर्ण होने पर मत्रदेश लोग सेवा इवन शूशाशन के छेत्र में बढ़ते कदम कारिकरम हुआ आयोज जिले में लोग सेवा गारंटी अंतरगत नागरिकों को कुल 11,87,506 सेवाएं समिसीमा में प्रदाय की जा चुकी हैं जिसमें मुक्र सेवाओं में इ पीछे के परिवारों की सूची में नाम जूड़ने की 2934 निर्माश रमिकों का पंजियन की 463 बिवाशायता योजना का लाव की 777 पता सत्र लाइसंस का नवीनिकरन की 2386 सेवाँ शामिल है यह जानकारी शाष्टी महविद्यालिक गुना में आयोजित लोग शेवा के सबल दस वर्ष पूर्ण होने पर मदप्रदेश लोग सिवा इबं शुशाषन के छेत्र में बढ़ते कदम कायरक्रम में भी गई अगर अगर उनको अगर उनके डोने स्वान दे रही है तो यह लोग गल्यानकारी सांदन के अपनी जल्ता के प्रति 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 पदलता के सबसे सुन्दर हुआ है आज इसका इसके दस काल पूरे होने पर समादो राजित हो रहा है और मानिये मुपंद्री जी यहां उपस्तित है जिसका आउनलाइन पुछारण आप लोग दे लिए तो इसकी गंदेश्ता और इसकी मानिया इसी सबस्त है पूरे प्रदेश में लोग आज सारे हिरानों के जिप बोबाल मादी मुपंद्री जी की बस्त्री में लाइत और उसका इटेन पूरे जिनी कि विदान किसी रुखावज के, विदान किसी परशानी के हूँ, यह हमाना लक्ष है, और जिना प्रशादान के मुख्या होने के नादे, मैं आप सब को आप सब करता हूँ, कि लो सिवा के इतर भी अगर पहले, तभी भी आपको कहीं दखता है, कि आपको अपने रख काम के सही काम के लिए, किसी पर प्रशानी होती है, तो वाड़ तक पे कालेट से स्काइट आप कहीं दिगा सकते हैं, और निश्चित दौर प्रोस्ता का अधान होगा, क्योंकि मानने मुख्मंत्री की मद्देश साजग की मंता है, कि आम आपनी सबसे सरो परी है, उसको अपने का काम में किसी तरफे दिखकर नहीं होनी चाहिए, आपका समादो होती, उसे पर प्रशाने का मता हैं, और निश्चित दौर प्रोस्ता का अधान होगा, क्योंकि मानने में आरोपी को कैंट पुलिस ने नियाले में पेस किया, बहां से आरोपी को जेल भेज दिया गया, कई घंटों तक आरोपी बैटा रहा जेल के बाहर. इसे बुर्श किया जाएगा, उसके बाद वो एडिट किया जाएगा, और लाइन से पर दिया जाएगा, तक केंट ठाने का मामला है? जी केंट ठाने का मामला है. इबम दवाईयां उपलक्त कराएगे, इबम कई वहां चालकों को चिकिस साले में आकर और बारीकी से जाच कराने के सुजाब भी दिये गए. नेतर शिवीर इस्थान ये जजी वस इस्टेंड पर आयुजित किया गया. इसमें से दो नेतर लोगी मिलें जिने जिलाच से जाच के लिए. अरि तक 51 लोगों पर जाच के लिए. दो लोगों को पीड़ी ते तो बेज़ दिये. अकिलभारती विद्धारती परिशत द्वारा आज टाचोड़ा इकाई के द्वारा तिरंगा यात्रा निकाली गई. जो शहर के भिबन मार्गों से होती हुई किरसी उपजमंडी पहुची. जहांपर यात्रा का भववेश्वागत किया गया. एबम भाचपा की पूर का भविशें राम मंदर बनाने को लेकर हम सब की आस्था और भीवड़नी चाहिए और ज्यादा जिजादा मंदर निर्माड में योगदान करके भव्य राम मंदर का निर्माड हम सभी देश वाशियों को करना है. ये बात मंतमीना ने मंच पर शम्मूदित करते हुए अच्के माचें से धंदवाद रहना चाहूंगी क्योंकि आज कल गर्पवी दिवसे उसके पूर्व एक दिन पूर्व आप नहीं 25 जनवरी को आपनी तरंगा यात्रा निकाली है. मागे में देश के पती हर बेक्ति के मन में प्रेय में. देश के बेक्ति हर बेक्ति चाहता ह कि देश के लिए को कुछ करे और देश के लिए हर बेक्ति चाहता है कि देश हमारा कभी हमारा देश का धेना कभी जुगना पाए हर बेक्ति की सोच होती है. लेकिन तरंगा यात्रा के मात्यम से बने ही लोग आप यहां पर नहीं हैं लेकिन आपने नगर में तरंगा यात् तो कहीं न कहीं हर फ्यक्ति के चरह पे खुशी थी और हर फ्यक्ति को मन में लग रहा था कि हम भी पुस्क बरसाए हम भी इस तरंगे यात्रा का आके स्वाधत करें करना ही नियमित कक्षा नहीं लगने से हमारा खोश भी पूरा नहीं हो पाया साथ ही प्रिथम बद्यत्य वर्ष के चात्रों का एक साल चड़ चुका है और अब पूरा साल निकलने के बाद भी अगर परिक्षा ली जाती है तो चात्र मांसिक तनाब का शिकार तो होंगे ही सा स्ट्रेंट स्ट्रगल कमिटी और युवा संगाटन एयाई दिवायों ही उससे जिल्ला कलेक्टर को इत्यापन सोपा गया है आप जानते हैं कि पिछला साल पूरा कुरोना में गया है कोई क्लास नहीं लगी है कूर्स कंप्रीट नहीं हुआ है और यह आइन्सी जो होता है नर्सिंग काउंसल उसने आदेश दिया था कि जर्नल प्रमोशन दिया जाएगा यह दिसंबर में आदेश आया था और इसको मध्यप्रदेश की जो जबलपूर नर्सिंग जबलपूर उन्वरसेट इसको लागू भी कर दिया था लेकिन चउदव जनवरी को फिर से इसको जबलपूर नहीं दिया जाएगा तो हम लोग नर्सिंग स्टुडेंट यह डिमांड करते हैं हम पर मानसिक तनाब है एक साल हमारा और बढ़ जाएगा यह मांग करते हैं कि आएंसी का जो सर्कुलर जो जर्नल प्रमोशन देने का उसको लागू किया जाए क्योंकि इससे को सब्सक्राइब नहीं हुआ है और यह हमारा एक साल और खराब होगा तो इसको लेकर आज डिवायों की ओर से हम लोगों स्टुडेंट्स में व्यापन दिया था पहले हम लोग क्लेक्टेड गये थे क्लेक्टेड में कोई था ने या गुना पीजियो कलेज में दिया है और हमें आश्वाशन दिया है हम दो दिन वाद अगर फिर नहीं होगा यह आंदोलेंपूरे मद्रे प्रदेश में योवा सघटन डिवायों की ओर से एक राज्य वापी वरोध प्रदाशन हमें दो या तीन दिन में फिर से हुगा सत्र दो हजार निस बीस के एसी एश्टी वर के चात्रों को आवास योजना की राशी का भुकतान अविलम करने की मांग पर मंत्री महनसीन शिशोदिया को स्वापा गया ग्यापन सत्र दो हजार निस के सभी अनुशूचित जाती जन जाती के सभी पात्र चात्रों के खातों में आवास योजना की राशी का अभिलम भुकतान करने की मांग पर आचात्र संगटन ओल इंडिया डियसों ने पंशात एबम ग्रामन विकास मंत्री महनसीन शिशोदिया को उनक जाती कल्यान द्वाग गुना और भुपाल से कर रहे हैं युदा को ने दोबार आस्मासँ दीजा चुका है उसके बावजूदी उनका बजर रावंटन नहीं हुआ है उनकी पढ़ाई पर संकट खड़ा हो गया है वो यहां से रूम छोड़कर घर जाने के लिए विवश है और कई ऐसे चात्र जो उनकी पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं तो जो सरकार जिन चात्रों के लिए जो यह जना चलाती है उनका समय पर भुकतान किया जाए ताकि चात्र अपनी पढ़ाई कर सकें इसी मांग को लेकर आज यहां पर हम लोग ने ग्यापन दिया है और तुरंती हम लोग अगले शरण में सांदूरन को ले जाएंगे अगर शात्रों की आवाश्य जिनागराशी का बुकतान नहीं किया जाता है तो चन्ने बाद हमाने यहां लेदर जैकेट, सादा जैकेट वा सभी बराइटी की जैकेट उफलब हैं गर्मकपरों की संपून शंकला उफलब है जहां आप पाएंगे बच्चों से बड़ो तक की संपून शंकला हमारे यहां जीन, शर्ट, टीशिर्ट, लेदीज जीन, लेदीज टॉप वा लेदीज टीशिर्ट इसके साथ ही लेदीज कुर्से, लेगिंग, ड्रसेट हमारे यहां सभी के लिए अनेख प्रकार की वराइटी, डिजाइनिंग वा ब्रांदेट कार्मेंट एक बार सेवा का मौका जरूर दें साथ ही सर्दियों का धमाका, ट्रिपुर होजरी सैड इस सर्दी में आप पाएंगे न्यू डिजाइनर स्वेटर, जैकेट्स, लीडी स्वेटर, लीडी जैकेट्स, बूलन कुर्टे बच्चों के लिए भी वूलन में कई वेराइटी, जी हाँ, ये सब एक ही दुकान पर ट्रिपुर होजरी सैल, हमारा पता ट्रिपुर होजरी सैल